बरसात के मौसम में पानी इकठा होना और उसमें मच्छर पैदा हो जाना बहुत ही आम समस्या है हेलो एवरिवन हर हर महादेव आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक अवेरनेस व्लॉग आज हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में गड़ों में जो पानी एक्योमेलेट होता है और उसमें जो मच्छर पनपते हैं हमें उनसे कैसे बचना है हमें उस चीज को कैसे नस्ट करना है तो इस मुद्दे पर आज हम बात करेंगे इस वीडियो में आप इसको end तक देखिएगा और अगर अभी तक आप में मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीज़े बनारस की बंदी हूँ और बनारस के बारे में बहुत कुछ कोसिस करती हूँ ले आने का आपके सामने तो आप देख सकते हैं मेरे घर में दो पॉट थे काफी समय से उसमें पानी कठा हो गया था बरसात का और उसमें इस किस्म के मच्छर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो पनपने लगे उनकी ब्रेडिंग होने लगी उसमें तो आज हम इस चीज को खत्म करेंगे किस सरीके से करना है ये आप इस वीडियो में एंड तक देखिएगा क्यूंकि जो मॉस्किटो होते हैं वो दिस्क्रिमिनेट नहीं करते वो ये नहीं देखते कि आप मेल हैं फीमिल हैं तो यहाँ पे हम इस्टमाल करेंगे किरोसीन ओयल का ये सबसे इजी उपाय है मॉस्किटो से बचने का डेंगू से मलेरिया से फीमिल एनाफलीस से अगर आप इस प्रोसीजर को करते हैं तो आपके अगल बगल में जो गड़ पानी में उस गड़े को अच्छे से सॉयल डालके बंद कर दें यानि कि उन्हें पानी ही न मिले पनपने के लिए ब्रीडिंग करने के लिए तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे किरोसीन ओयल डाला ये इनकी जो एक्टिविटी है वो डल हो रही है ये ब्री मुष्टी डिस्क्रिमिनेट नहीं करते वो भेदभाव नहीं करते कि वह किसको काटना है किसको नहीं काटना है एंड दोस्तों एक इंफेक्टेड मौस्किटो अगर आपको बाइट करता है तो आपको मलेरिया हो जाता है इस चीज का ध्यान रखे अपने इंवार्मेंट को सेफ रखे क्योंकि प्रिकॉशन इस ऑल्वेस बैटर देन क्योर और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मच्छर सिर्फ बरसात के पानी में ही पनप सकते हैं मच्छर बेसिकली कोई भी रुका हुआ जमा हुआ पानी है तो उसमें जन्म लेते हैं आप देख सकते हैं इसमें मॉस्क प्रिक्र बबाई